नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं KDH, मैं हूं नागेश कुमार कौशिक। आज मेरे इष्ट और हम सब के आराध्य हनुमान जी महाराज की जन्मोत्सव है। आज चैत्र पूर्णिमा का दिवस है और चैत्र पूर्णिमा के दिवस हनुमान जी महाराज का जन्मोत्सव मनाया जाता है। हनुमान जी महाराज के इस जन्मोत्सव के उपलक्ष्य में बहुत विशाल कार्यक्रम आयोजित होते हैं और हम भी बहुत सारे कार्यक्रम, सुंदर कार्यक्रम आपको दिखाते रहते हैं। सालासर बालाजी महाराज का विशाल मेला इस वक्त चलता है, लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि पूरा विश्व इस वक्त कोरोना महामारी से जूझ रहा है और इसके एहतियातन लॉकडाउन पूरे विश्व में ही लगभग हर देश में है और हमारे यहाँ भारतवर्ष में भी लॉकडाउन चल रहा है। तो सभी मंदिर के पट बंद हैं और किसी भी प्रकार का कोई आयोजन कहीं पर नहीं होता। ऐसे वक्त में हम अपने घर में रहकर हनुमान जी महाराज की पूजा पाठ करें, वो ही उपयुक्त है। वैसे कहा जाता है, हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहु सुनहु बहुविधि सब संता। तो भगवान की कथा या भगवान के बारे में कहना अनंत है। आज हनुमान जी महाराज का जन्मोत्सव है, तो एक जानकारी आप सभी मित्रों से साझा करना चाहूँगा। मित्रों, सुन्दरकाण्ड पाठ आप सभी लोगों ने किया होगा, करते भी होंगे। ramayan की रचना सर्वप्रथम ऋषि वाल्मीकि जी महाराज ने की थी और इसको अवध भाषा में गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने रचना की। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज की उस रचना को हम सभी पढ़ते हैं, स्मरण करते हैं, पाठ करते हैं। और इस रामचरितमानस के सात अध्याय हैं और सात तो अध्याय वैसे तो पवित्र है, पावन है, लेकिन हम सुन्दरकाण्ड पाठ को विशेष रूप से करते हैं। हम सुन्दरकाण्ड पाठ को का इतना विशेष महत्व क्यों माना गया है? क्या इसमें ऐसी विशेषता है कि हम सुन्दरकाण्ड पाठ को विशेष रूप से करते हैं? बहुत सारे कारण हैं इसके, लेकिन कुछ कारण मैं आपसे साझा करना चाहूँगा। सुन्दरकाण्ड पाठ का नाम सुन्दरकाण्ड क्यों है? मित्रों, रामचरितमानस में सात अध्याय हैं और सातों अध्याय में जैसे कि भगवान श्री राम की बाल लीलाओं से संबंधित जो है उसमें बालकांड उसका नाम रखा गया। और जो भगवान का जो जंगल में जो समय बीता उस जंगल से जुड़ा हुआ अरण्यकांड नाम रखा गया। इसी तरह जो किष्किंधा से जुड़ा हुआ है वो किष्किंधा नाम कांड नाम रखा गया। और जो लंका विजय से जुड़ा हुआ है उसका नाम लंका कांड रखा गया। तो सुन्दरकांड शब्द कहाँ से आया? मित्रों, लंका के अंदर जहाँ पर रावण या राक्षसों का जो वास था, कहते हैं उस पर्वत का नाम त्रिकुटाचल पर्वत था। और त्रिकुटाचल पर्वत क्योंकि तीन पर्वतों का एक सम्मिलित नाम है, प्रथम जो पर्वत है उसका नाम सुबेल पर्वत था। सुबेल पर्वत जहाँ पर युद्ध हुआ था।
और दूसरा नील पर्वत, जहाँ पर राक्षसों के महल बने हुए थे, राक्षस वास करते थे। और तीसरा सुंदर पर्वत, जहाँ पर अशोक वाटिका थी और जहाँ पर माता सीता को रखा गया था। और हनुमान जी महाराज सीता माता की खोज करते हुए सुंदर पर्वत पर अशोक वाटिका में माता सीता से भेंट करते हैं। सुन्दरकाण्ड पाठ का इतना महत्व क्यों माना गया है? मित्रों, पूरी रामचरितमानस में भगवान श्री राम के गुणों और उनकी विशेषताओं के बारे में वर्णन किया गया है, लेकिन सुन्दरकाण्ड में एक अलग विशेषता है। सुन्दरकाण्ड के अंदर हनुमान जी महाराज की शक्ति का विश्लेषण और विशेषताएं बताई जाती हैं। सुन्दरकाण्ड में हनुमान जी महाराज की महिमा को समझने के लिए थोड़ा सा मैं आपको पीछे लेकर जाऊंगा। हनुमान जी महाराज भगवान शिव के रुद्रा अवतार और वानरराज केसरी और अंजना माता के पुत्र थे। बाल्यकाल से ही, बचपन से ही हनुमान जी महाराज अतुलित बलशाली थे और अतुलित बलशाली होने की वजह से ही आपने जहाँ की संकट मोचन हनुमानाष्टक का पाठ सुना होगा, बाल समरो भक्ष लियो तब तीनों लोक भयो अंधियारो। तो हनुमान जी महाराज ने बाल्यकाल में सूर्य को खेल खेल में गेंद खेल खेल में ही निगल लिया था। और इसी अतुलित बल और क्रीड़ा के अंदर, क्योंकि बच्चे थे, बच्चों में क्रीड़ा करने की, खेलने की आदत होती है, और खेल खेल में ही उन्होंने एक बार एक ऋषि की तपस्या को भंग कर दिया। तो ऋषि ने उस तपस्या को भंग करने के दंड के स्वरूप उनको श्राप दिया कि तुम अपनी शक्तियों का स्मरण भूल जाओगे। और तभी से हनुमान जी महाराज अपनी शक्तियों का स्मरण भूल जाते हैं। लेकिन फिर उनसे जब निवेदन किया जाता है कि इस सृष्टि के कल्याण के लिए हनुमान जी महाराज का जन्म हुआ है, भगवान शिव के रुद्रा अवतार हैं और महाराज आपने ये श्राप कैसे दे दिया और इस श्राप से आप सृष्टि के कल्याण को रोक देंगे, तो ऋषि महाराज ने वापस उसका उपाय बताया और कहा कि जब भी हनुमान जी महाराज को शक्तियों का स्मरण करवाया जाएगा तो उन्हें अपनी शक्तियों का स्मरण हो जाएगा और वो उस कार्य को सफल कर देंगे। अब ramayan के अंदर जहाँ सुन्दरकाण्ड का पाठ आरंभ होता है, वहाँ जामवंत जी हनुमान जी महाराज को उनकी शक्तियों का स्मरण करवाते हैं। इससे पूर्व हनुमान जी महाराज एक साधारण वानर की तरह ही अपना जीवन व्यतीत करते हैं और महाराज सुग्रीव की सभा में मंत्री होते हैं। लेकिन भगवान श्री राम के मिलन के पश्चात उनके कार्य को सफल करने के लिए जामवंत जी उनको शक्तियों का स्मरण करवाते हैं।
जब हनुमान जी महाराज को शक्तियों का स्मरण करवाया जाता है कि आप इतने अतुलित बलशाली हैं, तीनों लोकों में किसी में सामर्थ्य नहीं है कि आपके बल और वेग का सामना करें, तब हनुमान जी महाराज एक ही छलांग में समुद्र को पार करते हैं और लंका में पहुंचते हैं और सुंदर पर्वत पर अशोक वाटिका में माता सीता से भेंट करते हैं और माता सीता की खोज करते हैं। उनके एक ही प्रहार से अक्षय कुमार राक्षस का वध होता है और वो लंका को जलाते हुए वापस हनुमान जी महाराज सीता माता की खोज को ले का समाचार भगवान श्री राम को देते हैं। इस तरह से उसमें जो सुन्दरकाण्ड का जो पाठ है उसमें हनुमान जी महाराज की शक्तियों का भी वर्णन साथ साथ में किया गया है। जहाँ भगवान प्रभु श्री राम की शक्तियों का, गुणों का, विशेषताओं का वर्णन किया गया है, वहीं साथ साथ हनुमान जी महाराज की शक्तियों का भी वर्णन किया गया है। और हनुमान जी महाराज की शक्तियों का वर्णन करने से, गुणगान करने से हनुमान जी महाराज शक्तिशाली होते हैं और कार्य को सफल करने की शक्ति उनमें आ जाती है। और हनुमान जी महाराज को भगवान श्री राम का वरदान प्राप्त होता है कि कलयुग में आप साक्षात होंगे और सभी के कार्य को आप संवारेंगे। तो यहाँ अभी कलयुग में हनुमान जी महाराज साक्षात हैं और वो कारज को हनुमान जी महाराज ही संवारने वाले हैं। सभी भगवान श्री राम के कारज को भी हनुमान जी महाराज ही संवारने वाले हैं। तो ऐसे में हनुमान जी महाराज का गुणगान करने का, हनुमान जी महाराज का स्मरण करने का अब विशेष महत्व कलयुग में माना जाता है। और मैं तो खुद हनुमान जी महाराज का अनन्य भक्त हूँ। मित्रों, हनुमान जी महाराज को शक्तियों का स्मरण करवाने से हनुमान जी महाराज सभी कार्य को सफल कर सकते हैं, इतनी शक्ति उनमें होती है। लेकिन उनका शक्तियों का उनको स्मरण करवाना पड़ता है और सुन्दरकाण्ड पाठ में हनुमान जी महाराज की शक्तियों का स्मरण करवाया जाता है और हनुमान जी महाराज की विशेषताओं और गुणों का बखान किया जाता है। इसीलिए भगवान श्री राम के गुणों के साथ साथ हनुमान जी महाराज की विशेषताओं का बखान उसमें साथ साथ होता है और उसमें हनुमान जी महाराज प्रबल होकर के आपके कार्य को, श्री राम के कार्य को सफल कर सकते हैं। और हनुमान जी महाराज को शक्तिशाली और प्रबल बनाने के लिए सुन्दरकाण्ड पाठ का वर्णन किया जाता है। सुन्दरकाण्ड पाठ जहां आत्मविश्वास को भी मजबूत करता है। इसी तरह की अनेक विशेषताएं सुन्दरकाण्ड पाठ की बहुत सारी विशेषताएं हैं। उन्हीं में से निहित एक विशेषता का वर्णन मैंने आपके लोगों के समक्ष किया। ऐसी बहुत सारी विशेषताएं हैं और वैसे भी जैसे मैंने शुरू में कहा कि हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहे ही सुनहि बहुविधि सब संता। आप सभी को श्री हनुमान जी महाराज के जन्मोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए श्री हनुमान जी महाराज के स्तवन पाठ के साथ आप सभी से विदा चाहूँगा।
प्रणवौ पवन कुमार खलबन पावक ज्ञान गंजाशु हृदय आगार बसई राम सर चापदर। अतुलित बलधामं हेमशैलावदेहं दनुजवन कृशानं ज्ञानिनां ग्रगण्यं सकल गुण निधानं वानराणामधीशं रघुपति प्रिय भक्तं वातजातं नमामि। गोष्पदीकृत वारिसं मस्कीकृत राक्षसं ramayan महामालारत्नं वन्देहं नीलात्मजम् अंजनानंदनं वीरं जानकी शोकनाशनं कपीसमक्षहन्तारं वंदे लंका भयंकरम्। उल्लंघय सिंधो सलीलं सलीलं यह शोकवहनी जनकात्मजाया आदाय तेनेव ददाह लंका नमामि तं प्राञ्जलिराञ्जनेयं। मनोजवं मारुतुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। आञ्जनेयमतिपाटलाननं काञ्चनादिकमनिग्रहं पारिजात्रमूलवासिनं भावयामि पवमाननन्दनं। यत्र यत्र रघुनाथकीर्तनं तत्र तत्र कृतमस्तकाञ्जलिं बाष्पवारि परिपूर्णलोचनं मारुतिं नमत राक्षसान्तकम्। जय श्री राम, जय वीर हनुमान।